हाय फ्रेंड्स, मैं शेयर करने जा रही हैं लौकी की मज़ेदार टेस्टी और एकदम नई recipe. जिनको बिल्कुल भी लौकी खाना पसंद नहीं है, उनको भी आज के बाद लौकी फेवरेट हो जाएंगे। गर्मा गर्म चावल के साथ अगर ये लौकी का सब्जी मिल जाए तो साथ में और कुछ भी नहीं चाहिए होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए recipe देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून खसखस लिए हैं, डाल देंगे एक बाउल के अंदर। खसखस के साथ साथ ले लिए हैं पाँच पीस काजू। हाफ कटोरी गरम पानी डाल के 10 मिनट के लिए काजू और खसखस को भीगने के लिए छोड़ देंगे। एक पीस लौकी लिए हैं। लौकी लेते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखिए, लौकी जो है एकदम सॉफ्ट होनी चाहिए। अब लौकी को बीच में से काट लेंगे। आधा लौकी का सब्जी बनाएंगे और ये जो बचे हुए आधा लौकी देख रहे हैं ये हमें नहीं चाहिए और इस लौकी को हम दूसरे किसी सब्जी बनाते टाइम ऐड कर लेंगे। एक पिलर के मदद से लौकी में से सारे छिलके को हटा देंगे। लौकी के छिलके के साथ साथ लौकी के पीछे के हिस्से को भी काट के निकाल देंगे। लौकी को बीच में से लंबाई में काट लेंगे। देखिए लौकी जो है अंदर से कितना सॉफ्ट है। लौकी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे जिससे कि लौकी जो है जल्दी से पक जाए। एक मीडियम साइज के आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने के बाद पानी के अंदर रख लिए हैं जिससे कि आलू जो है वो काले ना पड़ जाए। काजू और खसखस को भीगते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब काजू और खसखस के साथ साथ एक पीस हरी मिर्च को तोड़ के डाल दिए हैं मिक्सर जार के अंदर। अब इन सारे चीज़ों का एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। मसाले का एक फाइन पेस्ट बना लिए हैं। अब कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे डेढ़ टेबल स्पून के जितना सरसों के तेल। तेल हल्का गर्म होने के बाद ऐड कर देंगे एक टीस्पून कलौंजी। दो पीस हरी मिर्च को बीच में से तोड़ लिए हैं, ऐड कर देंगे हरी मिर्च। अब कलौंजी और हरी मिर्च को 10 से 12 सेकंड के लिए भुनेंगे। मिर्ची देखिए हल्का हल्का फ्राई हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे आलू।
मसाले के साथ आलू को मिक्स करते हुए भुनेंगे दो मिनट के लिए। आलू को भुनते हुए दो मिनट हो चुके हैं, अब ऐड कर देंगे lauki. आलू के साथ lauki को मिक्स करते हुए भुनेंगे एक मिनट के लिए। lauki और आलू को भुनते हुए एक मिनट हो चुके हैं, अब आलू और lauki के हिसाब से ऐड कर देंगे नमक। lauki और आलू के साथ नमक को मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक lauki हल्का सॉफ्ट ना हो जाए। lauki जो है देखिए हल्का सॉफ्ट हो चुके हैं और आलू का कलर जो है देखिए हल्का चेंज हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे पानी। हाफ ग्लास पानी डालने के बाद पानी के साथ lauki और आलू को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। पानी के अंदर हल्का हल्का बॉयल आ चुके हैं। अब ऐड कर देंगे खसखस, काजू और हरी मिर्च का पेस्ट। पानी के साथ मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सर जार के अंदर देखिए अभी भी ढेर सारे मसाले बचे हुए हैं। अब मिक्सर जार धो के ऐड कर देंगे हाफ कटोरी पानी। ग्रेवी के साथ पानी को मिक्स करने के बाद ऐड कर देंगे ग्रेवी के हिसाब से नमक। ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखेंगे, इसलिए नमक थोड़ा सा ध्यान से डालिए। ग्रेवी के साथ नमक को मिक्स करने के बाद गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे। ढक के मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। lauki और आलू को पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाएंगे। lauki और आलू को एक बार मिक्स करने के बाद फिर से ढक के मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाएंगे। ग्रेवी जो है देखिए कितना थिक हो चुके हैं। एक बार चेक कर लेते हैं lauki और आलू ठीक से पक चुके हैं कि नहीं। lauki देखिए कितने आसानी से कट हो रहे हैं। एक बार आलू को भी चेक कर लेते हैं। आलू भी देखिए कितने आसानी से कट हो रहे हैं। आलू और lauki अच्छे से पक चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे। ऐड कर देंगे एक टीस्पून चीनी। चीनी डालने से इस सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आते हैं। सब्जी के साथ चीनी को मिक्स करने के बाद ऐड कर देंगे दूध। मैंने यहाँ पे पहले से गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध लिए हैं। ऐड कर देंगे हाफ कटोरी दूध। सब्जी के साथ दूध को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
सब्जी के साथ दूध अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद करने के बाद ढक के सात से आठ मिनट के लिए स्टैंडिंग टाइम देंगे। उसके बाद ही सब्जी जो है सर्व करने के लिए रेडी होगा। सब्जी को रेस्ट करते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं। अब ढक्कन हटाएंगे। dudh lau posto एकदम रेडी हो चुके हैं। ये एक बंगाली recipe है। अब इस सब्जी को सर्व कर लेंगे। एक बार इस तरीके से बनी हुई dudh lau posto को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके dudh lau posto के recipe कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.